नमस्कार, VKBNews की खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सिख समुदायों के खिलाफ आपत्तिजनक बयान देकर बयान फंसी अभिनेत्री कंगना रनौत अपने बयान दर्ज कराने मुंबई के खार पुलिस स्टेशन पहुंची। उन्हें 22 दिसंबर को खार पुलिस स्टेशन में अपना बयान दर्ज कराने के लिए पहुंचना था, लेकिन शूटिंग के चलते कल नहीं पहुंच पाई थी। उधर मराठवाड़ा के कई हिस्सों में स्कूल तो खुल गए, लेकिन क्षेत्र के सैकड़ों सरकारी स्कूलों में बिजली की आपूर्ति नहीं है। बकाया बिजली बिल के लिए एक हजार दो सौ चौपन स्कूलों की बिजली आपूर्ति काट दी गई है। इसी बीच विधानसभा अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर फडणवीस ने कहा कि जिस सरकार के पास 170 विधायकों का समर्थन होने का दावा किया जाता है, वह सरकार विधान परिषद अध्यक्ष के चुनाव को लेकर खुद के लिए बहुमत पर विश्वास क्यों नहीं कर रही। वहीं प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने आश्वासन दिया कि अगर स्वास्थ्य विभाग की समूह सी और डी की भर्ती परीक्षा दोबारा आयोजित करने की नौबत आती है तो अभ्यर्थियों ने फिर से परीक्षा फीस वसूल नहीं की जाएगी। उधर राज्य सरकार के बॉम्बे हाईकोर्ट को सूचित किया है कि टीका न लेने वाले व टीका लेने वाले एक साथ सार्वजनिक परिवहन से यात्रा की अनुमति नहीं दी जा सकती, वह जोखिम नहीं उठाया जा सकता, क्योंकि ओमिक्रॉन के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सिख समुदाय के खिलाफ आपत्तिजनक बयान देकर फंसी अभिनेत्री कंगना रनौत अपना बयान दर्ज कराने मुंबई के खार पुलिस स्टेशन पहुंची। कंगना को 22 दिसंबर को खार पुलिस स्टेशन में अपना बयान दर्ज कराने के लिए पहुंचना था, लेकिन शूटिंग के सिलसिले में मुंबई से बाहर थी, इसलिए उन्होंने पुलिस से छूट की मांग करते हुए नई तारीख मांगी थी, लेकिन पुलिस ने उनकी अपील का कोई जवाब नहीं दिया था। इसके बाद कंगना अपना बयान दर्ज करवाने के लिए खार पुलिस स्टेशन पहुंची है। पिछली सुनवाई के दौरान बॉम्बे हाई कोर्ट ने उन्हें 22 दिसंबर को मुंबई पुलिस के सामने पेश होने का आदेश दिया था। दरअसल अभिनेत्री ने सरकार की ओर से कृषि कानूनों को वापस लिए जाने के बाद सोशल मीडिया पर लिखा था कि खालिस्तानी आतंकवादियों ने भले ही आज सरकार की बाह मरोड़ दी हो, लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए कि एक महिला प्रधानमंत्री ने इन्हें कुचल दिया था, चाहे इसकी वजह से देश को कितना भी कष्ट क्यों न हुआ हो। बता दें, 23 नवंबर को कंगना के खिलाफ मुंबई के खार पुलिस स्टेशन में एक एफआईआर दर्ज की गई थी। कंगना के खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ पचानवे ए के तहत मामला दर्ज किया गया है और इनकी जांच जारी है। तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने के बाद सिख समुदाय के खिलाफ एक आपत्तिजनक टिप्पणी लिखने के चलते कंगना का देश भर में कड़ा विरोध हुआ था। महाराष्ट्र के मराठवाड़ा के कई हिस्सों में कोरोना वायरस के मामलों में गिरावट आने के बाद प्रशासन ने स्कूल खोलने का फैसला किया। हालांकि स्कूल तो खुल गए, लेकिन क्षेत्र के सैकड़ों सरकारी स्कूलों में बिजली की आपूर्ति नहीं है। महाराष्ट्र राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड के एक अधिकारी ने बताया कि बकाया बिजली बिलों के लिए एक चौपन स्कूलों की बिजली आपूर्ति काट दी गई है। आठ जिलों के पाँच हज़ार दो सौ उनासी जिला परिषद स्कूलों पर एमएसईडीसीएल का नौ दशमलव बयासी करोड़ रुपए का बकाया है। जिन स्कूलों में बिजली की आपूर्ति नहीं है, उनमें सबसे अधिक संख्या औरंगाबाद ज़िले में 238 स्कूलों का है। एमएसईडीसीएल के अधिकारियों के अनुसार जालना ज़िले में बिना बिजली के एक सौ इकहत्तर स्कूल है, बीड में ऐसे एक सौ बावन स्कूल हैं, लातूर में एक सौ निन्यानवे, उस्मानाबाद में एक सौ चौंतीस, हिंगोली पचहत्तर, नांदेड़ एक सौ पचहत्तर और परभणी 110 है। जिला परिषद ने ग्राम पंचायतों को पत्र जारी कर बिजली बिलों का भुगतान करने को कहा है। उधर संबंधित स्कूलों के शिक्षकों का कहना है कि हमारा स्कूल पिछले छह महीनों से अंधेरे में है, ये पढ़ाने में भी बाधा डालता है, छात्रों का भविष्य संकट में है। सरकार को तत्काल इस पर ध्यान देना चाहिए। कोरोना काल में वैसे भी पढ़ाई पर बहुत असर पड़ा है। अभी तो सर्दी का दिन है, इसलिए कुछ हद तक काम चल रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में भारी परेशानी हो सकती है। कल पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस विधायक पृथ्वीराज चव्हाण ने विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव संबंधी नियम समिति की अंतरिम रिपोर्ट विधानसभा में पेश की थी। नए नियमों के मुताबिक विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव ध्वनिमत से हो सकेगा। इस मुद्दे पर सरकार को घेरते हुए फडणवीस ने कहा कि जिस सरकार के पास 170 विधायकों का समर्थन होने का दावा किया जाता है, वह सरकार विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव को लेकर खुद के बहुमत पर विश्वास क्यों नहीं करती। उन्होंने कहा कि अगर सरकार चुनाव हार भी जाती है तो भी सरकार नहीं गिरेगी, इसलिए अध्यक्ष के चुनाव के लिए कोई व्हिप नहीं है। सत्ता पक्ष ने नियमों में बदलाव किया है, उस पर विचार के लिए सुधार नोटिस की समय सीमा 10 दिन से घटाकर एक दिन की कर दी गई है। ये ठीक नहीं है। महाराष्ट्र के इतिहास में इतनी असुरक्षित सरकार कभी नहीं देखी जो अपने ही विधायकों पर भरोसा न करे। महाराष्ट्र विधानसभा की स्थापना के बाद से चली आ रही प्रथा को बदलने की जिद क्यों? यदि आप इस मामले पर आगे बढ़ेंगे तो हम कानूनी रूप से अपनी लड़ाई लड़ेंगे। बता दें कि विधानसभा के विधायी नियमों की समिति ने सिफारिश की है कि अध्यक्ष पद का चुनाव गुप्त मतदान के बजाय ध्वनि मत के जरिए कराया जाए।
प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य विभाग की समूह सी और डी की भर्ती परीक्षा में हुई अनियमितता की जांच सेवानिवृत्त मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली समिति से कराई जाएगी। विधान परिषद में प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने आश्वासन दिया कि अगर भर्ती परीक्षा दोबारा आयोजित करने की नौबत आई तो परीक्षार्थियों से फिर से परीक्षा फीस नहीं वसूली जाएगी। टोपे ने कहा कि भर्ती परीक्षा की पुलिस जांच शुरू है। जांच रिपोर्ट आने के बाद यदि जरूरत पड़ी तो दोबारा परीक्षा आयोजित करने के संबंध में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और उप मुख्यमंत्री अजित पवार के साथ चर्चा के बाद उचित फैसला लिया जाएगा। मामले में जो भी दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। गड़बड़ी करने वालों को खोज कर निकाला जाएगा। पुलिस को अभी तक समूह सी की परीक्षा में गड़बड़ी के कोई तथ्य नहीं मिले हैं, लेकिन समूह डी की परीक्षा में जो हुआ है वह नैतिकता के आधार पर नहीं होना चाहिए। सरकार ने महाआईटी ने ठेके की शर्त को पूरा करने वाली न्यासा कम्युनिकेशन कंपनी को परीक्षा आयोजित करने की जिम्मेदारी दी थी। टोपे ने कहा कि न्यासा कम्युनिकेशन कंपनी का नाम काली सूची में नहीं है। महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग के जरिए समूह सी और डी की परीक्षा लेने की मांग उठ रही है, इसलिए परीक्षा पद्धति में बदलाव के लिए सरकार आने वाले समय में नीतिगत फैसला लेगी।
राज्य सरकार ने बॉम्बे हाईकोर्ट को सूचित किया है कि टीका न लेने वाले व टीका लेने वाले को एक साथ सार्वजनिक परिवहन से यात्रा की अनुमति नहीं दी जा सकती है। सरकार राज्य और नागरिकों की संरक्षक होने के नाते यह जोखिम नहीं उठा सकती, क्योंकि कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के लगातार मामले बढ़ रहे हैं। मास्क, सैनिटाइजर और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना ही होगा। टीका नहीं लेने वाले कोरोना के नए वाहक बन सकते हैं। हलफनामे में राज्य सरकार ने कहा है कि कोरोना का टीका न लगाने वाले लोगों को सार्वजनिक परिवहन से यात्रा की अनुमति न देने के निर्णय का उद्देश्य सिर्फ इतना है कि ऐसे लोग दूसरे लोगों के जीवन को जोखिम में न डालें। राज्य सरकार ने यह हलफनामा दो जनहित याचिकाओं के जवाब में दायर किया गया है। इसमें से एक याचिका सामाजिक कार्यकर्ता फिरोज मीठी बोरवाला व दूसरी याचिका मेडिकल पेशे से जुड़े योहान टेंगरा ने दायर की है। याचिका में दावा किया गया है कि टीका न लगाने वाले लोगों को लोकल ट्रेन से यात्रा की अनुमति न देना भेदभावपूर्ण है, वह अतार्किक है। यह लोगों के मौलिक अधिकार का हनन करता है। पिछली सुनवाई के दौरान खंडपीठ ने राज्य सरकार को इन याचिकाओं के जवाब में हलफनामा दायर करने का निर्देश दिया था।
कांग्रेस एक बार फिर बगावती तेवर से मुश्किल में है। उसने आज अपने वरिष्ठ नेताओं को दिल्ली तलब किया है। मामला उत्तराखंड को लेकर गरमाया है, जहां उत्तर उत्तर प्रदेश के साथ चुनाव होने वाले हैं। वरिष्ठ नेता हरीश रावत ने उत्तराखंड चुनाव में संगठन से सहयोग न मिलने का आरोप लगाया है, तो कोरोना के नए वेरिएंट का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। देश में ओमिक्रॉन के कुल मामले अब बढ़कर 236 हो गए हैं। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा बासठ केस है। वहीं स्कूलों में कोरोना वायरस की दहशत लौट आई है। हिमाचल के बिलासपुर में 23, पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में 29, हरियाणा के अंबाला में 4 तो पंजाब के जालंधर में 25 छात्र कोरोना संक्रमित मिल चुके हैं। इसी बीच बाड़मेर जिले के गीड़ा थाना इलाके में कुछ बदमाशों ने आरटीआई कार्यकर्ता पर जानलेवा हमला कर दिया। अपहरण करने के बाद निर्दयतापूर्वक पिटाई कर उसे अमानवीय यातनाएं दी। उधर अगले साल यूपी के साथ उत्तराखंड समेत कुल 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं। माना जा रहा है कि दोनों प्रदेशों के लिए कभी भी रणभेजी बच सकती है। देश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कांग्रेस फिर मुश्किल में है। उसके वरिष्ठ नेता हरीश रावत के उत्तराखंड चुनाव में संगठन से सहयोग न मिलने वाले बयान को लेकर कांग्रेस के अंदर ही एक बार फिर से बयानबाजी शुरू हो गई है। जी ट्वेंटी थ्री नेताओं में शामिल मनीष तिवारी ने इशारों में हरीश रावत पर तंज कसा है और कहा, इशारों में कहा कि वह लुटिया डुबोकर ही मानेंगे। तिवारी पहले भी पंजाब कांग्रेस प्रधान नवजोत सिद्धू से लेकर कांग्रेस हाईकमान के नए नेताओं पर निशाना साधते रहे हैं। याद रहे, उत्तराखंड के पूर्व सीएम हरीश रावत ने कल सिलसिलेवार ट्वीट में कहा था, है ना अजीब सी बात, चुनाव रूपी समुद्र को तैरना है। सहयोग के लिए संगठन का ढांचा अधिकांश स्थानों पर सहयोग का हाथ आगे बढ़ाने के बजाय या तो मुंह फेर करके खड़ा हो जा रहा है या नकारात्मक भूमिका निभा रहा है।
जिस समुद्र में तैरना है, सत्ता ने वहां कई मगरमच्छ छोड़ रखे हैं, जिनके आदेश पर तैरना है, उनके नुमाइंदे मेरे हाथ पांव बांध रहे हैं। मन में बहुत बार विचार आ रहा है कि हरीश रावत अब बहुत हो गया, बहुत तैर लिए, अब विश्राम का समय है। हरीश रावत के ट्वीट से यह अटकलें भी तेज हो गई, क्या वह भी कैप्टन अमरिंदर सिंह की तरह ही कांग्रेस से अलग होने की राह पर चल पड़े हैं? हालांकि बुधवार को ही जब हरीश रावत ने उनके ट्वीट को लेकर सवाल खड़े किए गए तो उन्होंने मीडिया से कहा कि जब समय आएगा वह बताएंगे, फिलहाल के लिए मजा लीजिए। देश में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के कुल मामले अब बढ़कर 236 हो गए हैं और अब महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा पैंसठ केस है। बीते दिन सबसे ज्यादा ओमिक्रॉन केसों के मामले में दिल्ली अव्वल नंबर पर था। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक इन 236 मरीजों में से 104 ठीक हो चुके हैं। ताजा लिस्ट के मुताबिक ओमिक्रॉन वेरिएंट के महाराष्ट्र में पैंसठ, दिल्ली में चौसठ, तेलंगाना में 24, राजस्थान में 21, कर्नाटक में 19, केरल में 15, गुजरात में 14, जम्मू और कश्मीर में 3, आंध्र प्रदेश में 2, ओडिशा में 2 और उत्तर प्रदेश में 2 मामले हैं। इसके अलावा चंडीगढ़, लद्दाख, तमिलनाडु, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल में ओमिक्रॉन वेरिएंट के एक-एक मामले दर्ज किए गए हैं। इस बीच देश में कोरोना वायरस के दैनिक मामले भी बढ़ गए हैं। पीएम मोदी की ओर से कोरोना स्थिति को लेकर समीक्षा बैठक से राज्य सरकारें हरकत में आ गई और क्रिसमस से लेकर नए साल के जश्न तक को लेकर कई पाबंदियों का ऐलान किया गया है। वहीं कुछ राज्यों में 18 साल से ऊपर सभी छात्रों के लिए कोरोना टीकाकरण अनिवार्य किया गया है, तो कहीं विदेश से आने वाले कोरोना पॉजिटिव यात्री के लिए इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन को अनिवार्य किया गया है। इसी बीच पिछले 24 घंटे के अंदर कोरोना के सात हजार चार सौ पंचानवे नए केस आए हैं और इस दौरान सिर्फ 6,960 मरीज ठीक हुए हैं। रिकवरी से ज्यादा नए केसों की संख्या ने एक बार फिर से खतरे की घंटी बजा दी है। फिलहाल देश में कोरोना वायरस के अठहत्तर हजार दो सौ इक्यानवे एक्टिव केस हैं। स्कूलों में कोरोना वायरस की दहशत लौट आई है। हिमाचल के बिलासपुर में 23, पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में 29, हरियाणा के अंबाला में 4 तो पंजाब के जालंधर में 25 छात्र कोरोना संक्रमित मिल चुके हैं। इससे एक बार फिर बड़े खतरे की आशंका दिखाई दे रही है। एक तो सर्दी का मौसम और दूसरा स्कूलों में परीक्षाओं का सीजन, दोनों के कारण पालकों की भी चिंता बढ़ने लगी है। हिमाचल प्रदेश के जिला बिलासपुर के बुलसवाई गांव में बुधवार को कोरोना संक्रमण के कारण एक व्यक्ति की मौत होने से दहशत का माहौल है। वहीं बुधवार को जिले के देलक स्कूल के 23 बच्चे कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। वहीं पश्चिम बंगाल के नदिया जिले स्थित नवोदय विद्यालय में 29 विद्यार्थी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। ये सभी विद्यार्थी जवाहर नवोदय आवासीय विद्यालय कल्याणी के नौवीं और दसवीं कक्षा के छात्र हैं। स्कूल के 29 छात्रों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। पंजाब में पिछले 3 दिन में अलग-अलग स्कूलों के करीब 25 बच्चे कोरोना की चपेट में आए हैं। इधर हरियाणा के अंबाला जिले में कोरोना संक्रमण का खतरा फिर से बढ़ने लगा है। बुधवार को जिले के राजकीय स्कूल सरसेहड़ी में अध्ययनरत 4 छात्रों समेत 7 लोग कोरोना संक्रमित मिले हैं। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना संक्रमित मिले छात्रों के सहपाठियों सहित स्टाफ और परिजनों के भी सैंपल लिए हैं, जिनकी रिपोर्ट अभी नहीं आ पाई है।
राजस्थान में भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर स्थित बाड़मेर जिले के गीड़ा थाना इलाके में कुछ बदमाशों ने आरटीआई कार्यकर्ता अमराराम पर जानलेवा हमला कर दिया। हमलावरों ने अमराराम का अपहरण करने के बाद उसकी निर्दयतापूर्वक पिटाई कर उसे अमानवीय यातनाएं दी। हमलावरों ने आरटीआई कार्यकर्ता के दोनों पैर और एक हाथ तोड़ दिया। यही नहीं, क्रूरता की हदें पार करते हुए उसके पैरों में कील ठोक दी, पांव में सरिया डालकर घुमाया और उसके बाद उसे गांव के सड़क किनारे फेंक गए। जानकारी के अनुसार आरटीआई कार्यकर्ता अमराराम गोदारा लगातार शराब माफिया के खिलाफ पुलिस को जानकारी दे रहा था। इसके साथ ही वह ग्राम पंचायत में होने वाले घोटालों को लेकर भी एक्टिविस्ट का काम कर रहा था। गत मंगलवार को शाम के समय अमराराम जोधपुर से रवाना होकर अपने गांव आ रहा था। इसी दौरान बदमाशों ने उसका अपहरण कर लिया। बाद में सुनसान जगह पर ले जाकर उसे क्रूरतापूर्वक पीटा। सूचना पर लोगों ने घायल अमराराम को स्थानीय अस्पताल पहुंचाया। वारदात से एक दिन पहले ही उन्होंने फेसबुक पर लिखा था कि लगातार धमकियां मिल रही है, लेकिन मैं अंतिम सांस तक लड़ता रहूंगा। इसी बीच आरोपियों को पकड़ने के लिए चार टीमें गठित की गई है। कुछ संदिग्ध लोगों को पकड़ा भी गया है। उनसे कड़ाई से पूछताछ जारी है। अगले साल यूपी के साथ उत्तराखंड समेत कुल पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव है। माना जा रहा है कि दोनों प्रदेशों के लिए कभी भी रणभेरी बज सकती है। चुनाव आयोग ने तैयारियां पूरी कर ली है और अब केवल समीक्षा करना बाकी है। इसके लिए चुनाव आयोग की टीम 28 से 29 दिसंबर के बीच उत्तर प्रदेश का दौरा कर सकती है। चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले एक बार फिर तैयारियों की समीक्षा की जाएगी। इस बार कोरोना प्रोटोकॉल का भी ख्याल रखना होगा। जानकारी के अनुसार आज से चुनाव आयोग की टीम उत्तराखंड के दौरे पर जा रही है। यहाँ भी आयोग की टीम चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करेगी। फिलहाल यूपी में नामवालियों ने प्रकाशन का कार्य हो रहा है। सूत्रों की माने तो उत्तर प्रदेश में फरवरी और मार्च के बीच में चुनाव होंगे। वहां चुनाव छह से आठ चरणों में कराए जा सकते हैं। संभावित तिथियों को देखते हुए अभी से ही सियासी पार्टियां चुनावी समर में कूद पड़ी है। सपा विशेष सक्रिय है, लेकिन उसने भाजपा पर आरोप लगाया है कि चुनाव को देखते हुए केंद्रीय दल सक्रिय है। यहां तक कि खुद प्रधानमंत्री दौरे पर दौरे किए जा रहे हैं। इसी बीच कांग्रेस हाईकमान ने उत्तराखंड के तमाम दिग्गज कांग्रेसी नेताओं को दिल्ली तलब किया है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से दुनिया त्रस्त है। अमेरिका में भी मामले तेजी से अनियंत्रित होते जा रहे हैं। इसी बीच जो बाइडन की सरकार ने इस महामारी के दौरान किसी भी लापरवाही और नाकामी से इनकार किया है। दूसरी तरफ चीन के शहर शियान में लॉकडाउन लगा दिया गया है। एक करोड़ तीस लाख की आबादी वाले इस शहर में लोगों को घर में ही रहने के लिए कहा गया है। उधर यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग के तियानामेन नरसंहार की याद में लगी प्रचलित मूर्ति पिलर ऑफ the shame को हटा दिया गया है। तो जर्मनी ने कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन को फैलने से रोकने के लिए क्रिसमस के बाद प्रतिबंध कानून लगाने की घोषणा की है। इसी बीच मुल्क का बंटवारा होने के बाद पाकिस्तान से हिंदुस्तान आए लोगों की 70 साल पुरानी समस्या होने जा रही है। दिल्ली विकास प्राधिकरण की ओर से 1950 से 1960 के दौरान पाकिस्तान से आए शरणार्थियों को उनकी संपत्तियों का मालिकाना हक दिया जा रहा है। दुनिया की भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने ओमिक्रॉन वेरिएंट से निपटने अपने प्रशासन से किसी भी तरह की नाकामी से इनकार किया है। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि कोई भी इसकी भविष्यवाणी नहीं कर सकता था। हालांकि उनके शीर्ष सलाहकार डॉक्टर एंथनी फौची ने कहा कि विशेषज्ञों के मुताबिक वेरिएंट्स आ सकते हैं। इससे एक दिन पहले व्हाइट हाउस ने कोरोना टेस्ट की कमी के बीच घर पर होने वाले 5 करोड़ कोरोना वायरस टेस्ट किट के आदेश की योजना की जानकारी दी थी। क्रिसमस को देखते हुए लंबे समय से इस तरह की टेस्ट किट का इंतजार किया जा रहा है। जो बाइडन ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि ये एक नाकामी है। आप तर्क दे सकते हैं कि हमें एक साल पहले, 6 महीने पहले, 2 महीने पहले, 1 महीने पहले पता होना चाहिए था। उन्होंने कहा कि काश उन्होंने 2 महीने पहले 5 करोड़ टेस्ट किट मंगाने के बारे में सोचा होता। याद रहे, एक साल पहले जो बाइडन ने पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के प्रशासन की कोविड नाइन्टीन टेस्ट की कमी को लेकर आलोचना की थी। न्यूयॉर्क में बुधवार को 29,000 मामले दर्ज किए गए। कोरोना मामलों में हफ्ते की शुरुआत में आए मामलों की तुलना में 30% का उछाल आया है। पिछले हफ्ते उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने कहा था कि व्हाइट हाउस को नहीं लगा था कि डेल्टा या ओमिक्रॉन वेरिएंट आएंगे। इस पर हंसते हुए राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि ये बात कैसे गलत है, किसी को उनके आने का पता नहीं था, पूरी दुनिया में किसी को इसकी जानकारी नहीं थी। कोरोना संक्रमण को लेकर दुनिया की नजरों में घिरा चीन खुद इस संक्रमण से जूझ रहा है। लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए चीन के शहर शियान में लॉकडाउन लगा दिया गया है। 1 करोड़ 30 लाख की आबादी वाले इस शहर में लोगों को घरों में ही रहने के लिए कहा गया है। शानशी प्रांत में स्थित शियान में 9 दिसंबर के बाद 143 लोगों को कोरोना से संक्रमित पाया गया है। नए प्रतिबंधों के मुताबिक हर 2 दिन में घर के किसी एक व्यक्ति को ही जरूरी सामानों की खरीद के लिए बाहर जाने की इजाजत होगी। चीन कोरोना संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए बड़े स्तर पर टेस्ट करने और लॉकडाउन करने की रणनीति अपनाता आया है। इस शहर के लोगों को उपयुक्त कारण के बिना शहर के घर से बाहर जाने की इजाजत नहीं है। इसके लिए उन्हें प्रशासन से अनुमति लेनी होगी। यह प्रतिबंध कब तक बने रहेंगे, इसकी जानकारी नहीं दी गई है। शानशी प्रांत में लाखों कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। लंबी दूरी की बसों वाले बस स्टैंड बंद कर दिए गए हैं और सड़कों पर चेक पॉइंट बना दिए गए हैं। शियान एयरपोर्ट से कई फ्लाइट भी रद्द कर दी गई है। गैर जरूरी सामानों से जुड़े कारोबार को बंद कर दिया गया है और सरकारी कर्मचारियों को घर से काम करने के लिए कहा गया है। अधिकारियों के मुताबिक इलाके में कोरोना के डेल्टा वेरिएंट का संक्रमण पाया गया है। उन्होंने ओमिक्रॉन के मामलों का जिक्र नहीं किया। यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग के तियानानमेन नरसंहार की याद में लगी प्रचलित मूर्ति पिलर ऑफ शेम को हटा दिया गया है। 8 मीटर ऊंची इस मूर्ति को हटाने के लिए कामगारों ने पूरी रात काम किया। इस मूर्ति में 1990 के लोकतंत्र समर्थित विरोध प्रदर्शनों के दौरान मारे गए लोगों की लाशों का ढेर दिखाया गया है। चीन की राजधानी बीजिंग के तियानानमेन चौक पर साल 1990 में लोकतंत्र के समर्थन में बड़ा विरोध प्रदर्शन हुआ था। चीनी सरकार ने उस विरोध प्रदर्शन को रोकने के लिए वहां मौजूद प्रदर्शनकारियों पर गोलियां चलवा दी थी। यूनिवर्सिटी ने बताया कि मूर्ति को हटाने का आदेश अक्टूबर में ही दिया गया था और बुधवार को इसे हटाने का फैसला लिया गया।
यूनिवर्सिटी ने कहा कि इस मूर्ति को लेकर यह फैसला बाहरी कानूनी सलाह और यूनिवर्सिटी के सर्वोत्तम हित के लिए जोखिम का मूल्यांकन करने के बाद लिया गया है। मूर्ति टूटने की स्थिति में थी और यूनिवर्सिटी को इससे सुरक्षा को लेकर चिंताएं थी। इस मूर्ति को डेनमार्क के एक मूर्तिकार येंस गेलशीट ने बनाया था, जो 24 साल से यूनिवर्सिटी परिसर में लगी थी। येंस गेलशीट इस फैसले को लेकर कहते हैं कि मूर्ति को हटाना वास्तव में क्रूरता है। उन्होंने इसे कब्रों को तोड़ने जैसा बताया। उन्होंने कहा कि यह मूर्ति मृतकों की याद में थी। 1990 में बीजिंग में मारे गए लोगों की याद में बनाई गई थी। अगर आप इसे इस तरह से खत्म करते हैं तो यह किसी कब्रिस्तान में जाकर सारी कब्रों को तोड़ने जैसा है। जर्मनी ने कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रॉन को फैलने से रोकने के लिए क्रिसमस के बाद नए प्रतिबंध लागू करने की घोषणा की है। जर्मनी ने कहा कि ये नए प्रतिबंध पूर्ण लॉकडाउन के समान नहीं होंगे, लेकिन टीकाकरण करा चुके लोगों के लिए भी सामाजिक मेलजोल की मनाही होगी। जर्मनी के चांसलर ओलाफ शोल्ज ने कहा कि मैं उन लोगों के बारे में समझ सकता हूँ जो कोरोना वायरस और उसके नए स्वरूपों के बारे में नहीं सुनना चाहते, लेकिन हम अगली लहर को नजरअंदाज नहीं कर सकते और न ही हमें ऐसा करना चाहिए। नए प्रतिबंधों के तहत निजी समारोह में 10 से अधिक लोगों का एकत्रित होना मनाही होगा। देश भर में नाइट क्लब बंद हो जाएंगे और फुटबॉल मैच जैसे बड़े समारोह दर्शकों के बिना आयोजित होंगे। ये प्रतिबंध 28 दिसंबर से लागू होंगे, लेकिन राज्य इन्हें इससे पहले भी लागू कर सकते हैं। शोल्ज ने कहा कि सरकार ने नए प्रतिबंध क्रिसमस के बाद लागू करने का इसलिए फैसला किया क्योंकि क्रिसमस और ईस्टर जैसे पारिवारिक स्तर पर मनाए जाने वाले त्योहार वैश्विक महामारी के बड़े वाहक साबित नहीं हुए हैं। लेकिन नववर्ष समारोह पर प्रतिबंध लगाना आवश्यक है ताकि जर्मनी की स्वास्थ्य प्रणाली पर कोविड 19 के मामलों के कारण क्षमता से अधिक दबाव न पड़े। दिल्ली में ऐसे 1500 से अधिक परिवार हैं जो कि बंटवारे के दौरान पाकिस्तान से आए थे और उनके पास संपत्ति का मालिकाना हक नहीं है। ऐसे परिवारों को डीडीए की ओर से एक बार मौका दिया जा रहा है। सार्वजनिक सूचना के मुताबिक जिन लोगों ने उस समय सरकारी जमीन पर रिहायशी मकान बनाए थे, उन लोगों की संपत्तियों को नियमित किया जाएगा। फिलहाल कच्ची कॉलोनियों में मालिकाना हक दिए जाने का काम चल रहा है। इसी कड़ी में पाकिस्तान से आए परिवारों ने भी मालिकाना हक दिए जाने की गुहार लगाई थी, जिसे डीडीए ने मंजूर कर लिया है। अधिकारियों ने बताया कि इन परिवारों की संपत्तियां अलग-अलग विभागों की जमीन पर बनी है, जिन्हें नियमित करने के लिए कई विभागों से अनुमति पत्र लेना पड़ा है। कई बार विभाग की ओर से कोर्ट में केस डाल दिए गए, जिसके चलते इन संपत्तियों को नियमित नहीं किया जा सका है। अब लोग सर्किट रेट के हिसाब से शुल्क चुकाकर संपत्ति का मालिकाना हक ले सकते हैं। बीते दिनों दक्षिणी दिल्ली नगर निगम के तहत इस प्रकार का प्रस्ताव पास किया गया था, जिसके तहत पर्दा बाग की 50 से अधिक संपत्तियों को मालिकाना हक का लाभ दिया गया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी। देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।